दोस्तों अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को महान खिलाड़ी और कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारतीय टीम के वर्ल्ड कप में हार के बाद ग्लेन Maxwell का आया रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह धोनी को लेकर हैरान कर देने वाला बयान। जी हां दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारत को हार का सामना करना पड़ा है। ऐसे में ऑस्ट्रेलिया की जीत के बाद ग्लेन Maxwell ने महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा को लेकर एक ऐसा बयान दिया जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो आखिर भारत की हार के बाद Maxwell ने एम एस धोनी और रोहित शर्मा को लेकर क्या कहा, ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा में कौन भारतीय टीम का महान बल्लेबाज और कप्तान है? comment में जरूर बताइए। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारतीय टीम ने छह विकेट से हार का सामना किया। इस दौरान भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पचास ओवर में दो सौ चालीस रनों पर ऑल आउट हो गए और इसका पीछा करने उतरी ऑस्ट्रेलिया की टीम तैंतालीस ओवर के अंदर लक्ष्य को हासिल कर गई और मैच को छह विकेट से जीत गई। आपको बता दें इस मैच में के एल राहुल ने भारत की तरफ से बल्लेबाजी में सर्वाधिक छाछठ रनों का योगदान दिया, तो वहीं भारतीय टीम की तरफ से गेंदबाजी में जसप्रीत बुमराह ने सर्वाधिक दो विकेट लिए। लेकिन फिर भी भारतीय टीम इस बार चैंपियन नहीं बन पाई और उप विजेता के साथ संतुष्ट होना पड़ा। और दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया की टीम ने छठी बार चैंपियन बनने के रिकॉर्ड को अपने नाम कायम किया, जिसके बाद उनके महान ऑलराउंडर Maxwell ने रोहित शर्मा और धोनी को लेकर बड़ा बयान दिया, जिसमें Maxwell ने बयान देते हुए कहा कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारतीय टीम की हार के बाद मैं काफी ज्यादा खुश हूं, क्योंकि मैं चाहता था कि भारतीय टीम को इस मैच में हार मिले। हालांकि इस मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों ने अच्छी बल्लेबाजी की, साथ में सभी ने बेहतरीन गेंदबाजी भी की और इस मैच के अंदर ऑस्ट्रेलिया की टीम ने अच्छा प्रदर्शन करने के साथ जीत दर्ज करते हुए बता दिया कि किसी भी टीम को हराने के लिए उसका रिकॉर्ड बेहतर नहीं होना चाहिए, बल्कि सिर्फ आपका दिन आपके साथ होना चाहिए और आपका प्रदर्शन भी उससे कई गुना ज्यादा बेहतर होना चाहिए, जैसा कि आज के मैच में हमारी टीम ने भारतीय टीम के साथ किया। हमारी टीम की तरफ से कोई भी खिलाड़ी ऐसा नहीं था जिसने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया हो, लेकिन भारतीय टीम की तरफ से सभी खिलाड़ी एक साथ इस मैच में खराब प्रदर्शन करते हुए दिखाई दिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से कप्तान रोहित शर्मा ने अच्छी कप्तानी नहीं की, ना तो उन्होंने बेहतरीन तरीके से दबाव को हैंडल किया, जो कि एक बेहतरीन कप्तान की निशानी होती है। तो दूसरी तरफ भारतीय टीम की तरफ से वर्ल्ड कप जीतने के लिए सिर्फ इस मैच में बेहतर प्रदर्शन करने की आवश्यकता थी और महेंद्र सिंह धोनी की सूची में रोहित शर्मा का नाम शामिल हो जाता। लेकिन यहाँ पर एक बात तो स्पष्ट हो चुकी है कि एम एस धोनी और रोहित शर्मा के अंदर काफी ज्यादा बड़ा अंतर है। दोनों टीमों के पास वर्ल्ड कप में काफी अच्छा प्रदर्शन करने का अनुभव भी है, लेकिन रोहित शर्मा के पास में काबिलियत नहीं है जो कि महेंद्र सिंह धोनी के पास है, क्योंकि धोनी किसी भी परिस्थितियों में मैच के अंदर भारत पर दबाव नहीं आने देते थे, जिसके चलते उन्होंने ट्रॉफी जीतने में भारत को आसानी का सामना कराया था। लेकिन ऐसा करने में रोहित शर्मा काफी असफल साबित हुए हैं। तो दोस्तों।
दोस्तों अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को महान कप्तान मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।
दोस्तों, भारतीय टीम की हार के बाद मोहम्मद शमी पर आया उनकी पत्नी हसीन जहां का बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा है, जिसके बाद मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां का मोहम्मद शमी पर हैरान कर देने वाला बयान सामने आया है। इस दौरान उन्होंने मोहम्मद शमी को हार का गुनहगार बताते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो आखिरकार भारतीय टीम की हार के बाद मोहम्मद शमी पर हसीन जहां ने क्या बयान जारी किया है ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारत की हार के सबसे बड़े जिम्मेदार कौन है? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है वनडे वर्ल्ड कप का फाइनल मैच भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया, जिसमें भारतीय टीम को काफी ज्यादा बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा। इस मैच में भारतीय बल्लेबाजी में के एल राहुल ने सर्वाधिक छियासठ रन का योगदान देते हुए भारत को दो सौ चालीस रन पचास ओवर में ले जाने का कार्य किया। हालांकि विराट कोहली ने चौवन और रोहित शर्मा ने सैंतालीस रन का योगदान दिया, लेकिन इस लक्ष्य का पीछा करने जैसे ही ऑस्ट्रेलिया की टीम मैदान पर आई तो मोहम्मद शमी ने एक और जसप्रीत बुमराह ने दो विकेट लेने के बाद ऑस्ट्रेलिया को दबाव में डाला, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से हेड ने अपना शतक लगाकर भारत को मैच में पीछे किया और इस मैच को छह विकेट से जीतकर ऑस्ट्रेलिया की टीम चैंपियन बन गई। जिसके बाद मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां का मोहम्मद शमी को लेकर हैरान कर देने वाला बयान आया है, जिसमें मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां ने बयान देते हुए कहा है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारतीय टीम का वास्तविकता में खराब प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। भारतीय टीम की तरफ से कुछ खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन किया था, लेकिन कुछ खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन किया है, जिसके चलते भारत इस मैच को अपने नाम नहीं कर पाया। भारतीय टीम की तरफ से इस मैच में सभी खिलाड़ी अगर बेहतर प्रदर्शन करते तो शायद भारतीय टीम जीत कर लेती हासिल, लेकिन इस मैच में भारतीय टीम को खराब गेंदबाजी के कारण हार का सामना करना पड़ा है, क्योंकि ज्यादातर मैच भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने अपने दम पर जीते और यहां पर भारतीय टीम की बल्लेबाजी आज कुछ खास कमाल नहीं कर पाई है। तो गेंदबाजों के ऊपर काफी ज्यादा जिम्मेदारी थी कि वो बेहतर प्रदर्शन करें, लेकिन ऐसा आज बिल्कुल भी देखने को गेंदबाजों के द्वारा नहीं मिला है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि जब बल्लेबाज ज्यादा रन बनाते हैं तो गेंदबाजों को अपना फायदा मिलता है, लेकिन जब बल्लेबाज काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन करते हैं तो गेंदबाजों के ऊपर काफी ज्यादा दारोमदार रहना चाहिए, क्योंकि गेंदबाजों का कार्य सिर्फ बल्लेबाजों के बेहतरीन प्रदर्शन करने के बाद बेहतर प्रदर्शन करने का नहीं होता है, बल्कि बल्लेबाजों के खराब प्रदर्शन करने के बावजूद गेंदबाजों को बेहतर प्रदर्शन कर जीत दिलाने के लिए भी होता है, जो आज देखने को नहीं मिला है। आज के मैच में मोहम्मद शमी ने पहला विकेट दिलाकर भारतीय समर्थकों की उम्मीद को बढ़ा दिया था, लेकिन फिर जिस प्रकार से मोहम्मद शमी ने इसके बाद खराब गेंदबाजी की और मोमेंटम विरोधी टीम को दे दिया, उसके चलते भारत इस मैच को हार गया। इस मैच में भारतीय टीम की हार को देख मैं काफी निराश हूं। मुझे लगता है कि इस मैच में भारतीय टीम को मोहम्मद शमी की खराब गेंदबाजी के कारण हार का सामना करना पड़ा है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है मोहम्मद शमी के कारण भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा या नहीं? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
बड़े बदलाव के साथ कर दिया, जिसमें कप्तान रोहित शर्मा ने भारतीय टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करने के लिए सबसे पहले अपने आप को शामिल किया है, जो भारतीय टीम के कप्तान हैं। दरअसल पिछले मैच में सेमीफाइनल के अंदर रोहित शर्मा ने सैंतालीस रन की तूफानी पारी का योगदान दिया, जिसके चलते भारतीय टीम काफी ज्यादा मजबूती हासिल कर पाई।
ऐसे में एक बार फिर से कप्तान रोहित शर्मा इसी तरीके से बेहतरीन बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरते हुए दिखाई देने वाले हैं। कप्तान रोहित शर्मा ने दूसरे सलामी बल्लेबाज के रूप में shubmangill को शामिल किया है, जो भारतीय टीम के लिए पिछले मैच में तूफानी पारी खेलते हुए दिखाई दिए थे और अस्सी रन का नाबाद योगदान देकर आए थे। ऐसे में एक बार फिर से shubmangill को उनके सबसे मन पसंदीदा मैदान पर बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने शामिल कर लिया है। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए विराट कोहली को शामिल कर लिया है। दरअसल पिछले मैच में विराट कोहली ने एक सौ सत्रह रन का सर्वाधिक योगदान दिया और सभी को प्रभावित करते हुए इतिहास के पन्नों में अपना नाम सबसे ज्यादा शतक लगाने के रिकॉर्ड के साथ दर्ज कराया। ऐसे में एक बार फिर से कप्तान रोहित शर्मा को विराट कोहली ने बेहतरीन प्रदर्शन की उम्मीद फाइनल मैच में रहने वाली है। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए श्रेयस अय्यर को शामिल किया है, जिन्होंने अपने जबरदस्त फॉर्म के चलते भारतीय टीम को लगातार मध्यक्रम में मजबूती दिलाई है। पिछले मैच में श्रेयस अय्यर ने एक सौ पांच रन की तूफानी पारी खेली और इसी के चलते भारतीय टीम को जीत की नींव मिली थी। ऐसे में एक बार फिर से कप्तान रोहित शर्मा चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर से बेहतरीन बल्लेबाजी की उम्मीद कर रहे हैं। इनका साथ देने के लिए कप्तान रोहित शर्मा ने मध्यक्रम में विकेट कीपर बल्लेबाज के एल राहुल को शामिल किया है, जो अपनी जबरदस्त फॉर्म के चलते भारत को जीत दिलाएंगे। हालांकि पिछले मैच में इन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी कर भारत को चार सौ रन के करीब ले जाने का काम किया। ऐसे में एक बार फिर से बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद की गई है। कप्तान रोहित शर्मा ने छह नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए सूर्य कुमार यादव को बाहर किया है। दरअसल सूर्य कुमार यादव कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। ऐसे में कप्तान रोहित शर्मा ने हार्दिक पांड्या को टीम में शामिल किया है, जो पिछले मैच में भारत के साथ मैच देखने स्टेडियम पहुंचे थे। ऐसे में अब रिपोर्ट सामने आई है कि भारत की तरफ से फाइनल मैच खेलने के लिए हार्दिक पांड्या अपने I P L team के घरेलू मैदान पर पूरी तरीके से तैयार हैं। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने ऑलराउंडर के रूप में ravindrajadeja को शामिल किया है, जिन्होंने पिछले मैच में कुछ खास कमाल नहीं किया, लेकिन एक बार फिर से उनसे बेहतरीन प्रदर्शन की उम्मीद की जा रही है। कप्तान रोहित शर्मा ने स्पिन गेंदबाज के तौर पर कुलदीप यादव को शामिल किया है। पिछले मैच में कुलदीप यादव ने एक विकेट हासिल किया, तो ऐसे में एक बार फिर से उनसे इसी तरीके से बेहतरीन गेंदबाजी की उम्मीद की जा रही है। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने तेज गेंदबाज के तौर पर जसप्रीत बुमराह को शामिल किया है, जो पिछले मैच में कुछ खास कमाल नहीं कर पाए, लेकिन एक बार फिर जसप्रीत बुमराह से शानदार गेंदबाजी की उम्मीद की जा रही है। कप्तान रोहित शर्मा ने दूसरे गेंदबाज के तौर पर मोहम्मद सिराज को शामिल किया, जिन्होंने पिछले मैच में एक विकेट लिया था। ऐसे में एक बार फिर से उनसे शानदार गेंदबाजी की उम्मीद है। इसके अलावा कप्तान रोहित शर्मा ने अंतिम गेंदबाज के तौर पर मोहम्मद शमी को शामिल किया, जो अपने जबरदस्त फॉर्म में है। ऐसे में एक बार फिर से उनसे मैच की तरह उनसे सात विकेट की उम्मीद की जा रही है। ऐसे में इन ग्यारह प्लेयर्स के साथ कप्तान रोहित शर्मा अहमदाबाद के मैदान पर वर्ल्ड कप के फाइनल को जीतकर चैंपियन बनाने का काफी प्रयास करेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है भारतीय टीम की तरफ से फाइनल मैच में किन ग्यारह खिलाड़ियों को खेलने का मौका मिलेगा? अपनी राय में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप भी महेंद्र सिंह धोनी को महान कप्तान मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारतीय टीम की हार के बाद मोहम्मद शमी पर आया उनकी पत्नी हसीन जहां का बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा है, जिसके बाद मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां का मोहम्मद शमी पर हैरान कर देने वाला बयान सामने आया है। इस दौरान उन्होंने मोहम्मद शमी को हार का गुनहगार बताते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो आखिरकार भारतीय टीम की हार के बाद मोहम्मद शमी पर हसीन जहां ने क्या बयान जारी किया है ये तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारत की हार के सबसे बड़े जिम्मेदार कौन है? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों जैसा कि आपको पता है वनडे वर्ल्ड कप का फाइनल मैच भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया, जिसमें भारतीय टीम को काफी ज्यादा बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा। इस मैच में भारतीय बल्लेबाजी में के एल राहुल ने सर्वाधिक छियासठ रन का योगदान देते हुए भारत को दो सौ चालीस रन पचास ओवर में ले जाने का कार्य किया। हालांकि विराट कोहली ने चौवन और रोहित शर्मा ने सैंतालीस रन का योगदान दिया, लेकिन इससे लक्ष्य का पीछा करने जैसे ही ऑस्ट्रेलिया की टीम मैदान पर आई तो मोहम्मद शमी ने एक और जसप्रीत बुमराह ने दो विकेट लेने के बाद ऑस्ट्रेलिया को दबाव में डाला, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से हेड ने अपना शतक लगाकर भारत को मैच में पीछे किया और इस मैच को छह विकेट से जीतकर ऑस्ट्रेलिया की टीम चैंपियन बन गई। जिसके बाद मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां का मोहम्मद शमी को लेकर हैरान कर देने वाला बयान आया है, जिसमें मोहम्मद शमी की पत्नी हसीन जहां ने बयान देते हुए कहा है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए फाइनल मैच में भारतीय टीम का वास्तविकता में खराब प्रदर्शन देखने को नहीं मिला है। भारतीय टीम की तरफ से कुछ खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन किया था, लेकिन कुछ खिलाड़ियों ने काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन किया है, जिसके चलते भारत इस मैच को अपने नाम नहीं कर पाया। भारतीय टीम की तरफ से इस मैच में सभी खिलाड़ी अगर बेहतर प्रदर्शन करते तो शायद भारतीय टीम जीत कर लेती हासिल, लेकिन इस मैच में भारतीय टीम को खराब गेंदबाजी के कारण हार का सामना करना पड़ा है, क्योंकि ज्यादातर मैच भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने अपने दम पर जीते और यहां पर भारतीय टीम की बल्लेबाजी आज कुछ खास कमाल नहीं कर पाई है। तो गेंदबाजों के ऊपर काफी ज्यादा जिम्मेदारी थी कि वो बेहतर प्रदर्शन करें, लेकिन ऐसा आज बिल्कुल भी देखने को गेंदबाजों के द्वारा नहीं मिला है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि जब बल्लेबाज ज्यादा रन बनाते हैं तो गेंदबाजों को अपना फायदा मिलता है, लेकिन जब बल्लेबाज काफी ज्यादा खराब प्रदर्शन करते हैं तो गेंदबाजों के ऊपर काफी ज्यादा दारोमदार रहना चाहिए, क्योंकि गेंदबाजों का कार्य सिर्फ बल्लेबाजों के बेहतरीन प्रदर्शन करने के बाद बेहतर प्रदर्शन करने का नहीं होता है, बल्कि बल्लेबाजों के खराब प्रदर्शन करने के बावजूद गेंदबाजों को बेहतर प्रदर्शन कर जीत दिलाने के लिए भी होता है, जो आज देखने को नहीं मिला है। आज के मैच में मोहम्मद शमी ने पहला विकेट दिलाकर भारतीय समर्थकों की उम्मीद को बढ़ा दिया था, लेकिन फिर जिस प्रकार से मोहम्मद शमी ने इसके बाद खराब गेंदबाजी की और मोमेंटम विरोधी टीम को दे दिया, उसके चलते भारत इस मैच को हार गया। इस मैच में भारतीय टीम की हार को देख मैं काफी निराश हूं। मुझे लगता है कि इस मैच में भारतीय टीम को मोहम्मद शमी की खराब गेंदबाजी के कारण हार का सामना करना पड़ा है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, मोहम्मद शमी के कारण भारतीय टीम को हार का सामना करना पड़ा या नहीं? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।